फाइल यहाँ पे झारखंड जेएसएससी का यहाँ पे नोटिस आ चुका है। जो भी कैंडिडेट का एग्जामिनेशन है वो शेड्यूल कर दिया गया है। सेम टाइम पे इसमें कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है। एग्जामिनेशन आपका दो सितंबर से ही कंडक्ट होंगे। यहाँ पे कौन कौन से ज़िले में आपका होंगे वो सारे यहाँ पे डेटें दे रखी हैं। राजधानी में रांची में होगी। इसके अलावे जो आपका पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, धनबाद, हजारीबाग जिलों में अवस्थित परीक्षा केंद्रों पे इसका जो है कि आयोजन कराया जाएगा। दो सितंबर से आपका एग्जामिनेशन शुरू हो जाएगा। परीक्षा से संबंधित प्रवेश पत्र डाउनलोड करने का लिंक आयोग की अधिकृत वेबसाइट पे जल्द से यहाँ पे अपडेट दे दिया जाएगा, यानी कि बहुत जल्द ही आपको जो उसका लिंक है उपलब्ध करा दिया जाएगा। यहाँ पे आज का नोटिस है, चौबीस अगस्त का नोटिस है। और भी बहुत सारे नोटिस निकल के आए हैं जेएसएससी की ओर से। ये नोटिस आपका है कुछ कैंडिडेट का जो यहाँ पे बात कर ले तो कैंडिडेचर यहाँ पे रद्द किया गया था, यानी कि उनका कुछ कारण से त्रुटि बस इनको जो है कि अलग किया गया था, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। यहाँ पे चौदह आठ दो हज़ार तेईस के आलोक में यहाँ पे बताया गया है कि फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड नहीं के करने के तेरह हज़ार आठ सौ चौबीस कैंडिडेट का यहाँ पे अभ्यर्थित्व रद्द की गई है। और जांच पर पाया गया कि कतिपय अभ्यर्थियों का फोटो एवं हस्ताक्षर जो है कि टंकन जो है कि त्रुटिवश के कारण रद्द कर दी गई है, लेकिन उनको जो है कि फिर से यहाँ पे डाल दिया गया है, माने कि यह कैंडिडेट का इसमें कुछ भी गलती नहीं था, तो उनका फिर से जो है कि यहाँ पे अपडेट दे दिया गया। इसके अलावा वैसे कैंडिडेट जो फ़ोटो सिग्नेचर कारण से उनका जो है कि यहाँ पे रद्द किया गया था, तो उनका भी यहाँ पे लिस्ट जारी कर दिया गया है, यानी कि सुधार के बाद इसमें सारे कैंडिडेट का यहाँ पे नाम आ चुका है, रोल नंबर जो भी आपका रजिस्ट्रेशन आईडी है आ चुका है। इसके अलावा बात कर ले तो वैसे कैंडिडेट जिनका अभी तक जो है कि फ़ोटो अपलोड नहीं किए हैं, उनका डेट यहाँ पे और सिग्नेचर के लिए डेट आ चुका है पच्चीस से छब्बीस, दो दिन यहाँ पे लिंक एक्टिवेट होगा। ये दो दिन महत्वपूर्ण है, पच्चीस और छब्बीस दोनों तारीख को आप यहाँ पे अपडेट मतलब कर सकते हैं अपना, और उसके बाद जो है कि आपका अभ्यर्थित्व रद्द की जा सकती है। समझिए कि लास्ट टाइम है और दो तारीख से एग्ज़ाम है, तो इसके बाद आपको चांस ना ही के बराबर मिलेगा। तो जिन कैंडिडेट का जो है कि अभ्यर्थित्व रद्द किया गया या तो सिग्नेचर के कारण से या आपका फ़ोटो के कारण से, तो आप यहाँ पे अपडेट कर लें। ये महत्वपूर्ण खबरें हैं जेएसएससी की ओर से। लिंक जो आपका एडमिट कार्ड का है यथाशीघ्र आपको अपडेट यहाँ पे दिया जाएगा। यहाँ पे जेएसएससी ने यहाँ पे आपको दे रखा है। और भी जैसे कुछ अपडेट आता है हम लोग आगे डिस्कस करेंगे। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।